नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। हर माँ बाप ये चाहते हैं कि जितना वो पढ़े हैं, जिन ऊंचाइयों पे वो है, उनके बच्चे उससे भी बड़े ऊंचाइयों पे जाए। और nagpur में कई ऐसे स्कूल हैं जो बड़े नामचीन हैं, उसमें से एक स्कूल है भवन्स। nagpur के कलमेश्वर थाना क्षेत्र अंतर्गत आष्टी में भवन्स नामक एक स्कूल है। उस स्कूल में सारंग नागपुरे, जो कि 9 वर्ष का तीसरी कक्षा का विद्यार्थी है, खेलते खेलते उसकी मृत्यु हो जाती है। दोपहर के लंच टाइम पे सभी बच्चे स्कूल के ग्राउंड में या फिर जो खेलने का जो क्षेत्र है, एरिया है, उसमें खेल रहे थे। खेलते खेलते बताया जाता है कि जो बॉल है वो एक चेम्बर में गिर पड़ा और जिसे निकालने के लिए सारंग वहाँ गया और चेम्बर के ठीक बगल में चेम्बर का ढक्कन रखा हुआ था। सारंग के नीचे जाके गेंद निकालने के दौरान ही वो ढक्कन उस चेम्बर में गिर गया और सारंग के सर के पिछले हिस्से पे जोरदार चोट आई। हॉस्पिटल लेकर जाया गया, लेकिन उसके बाद भी सारंग बच ना सका। दोस्तों, एक बड़ा सवाल ये है कि जैसे स्कूल ने भी एक पत्र जारी किया, उसमें लिखा कि उसने जानकारी बताई उन्होंने स्कूल वालों ने कि वहाँ पे सारंग खेल रहा था और चेम्बर का ढक्कन गिरने से सारंग की मृत्यु हो गई। लेकिन क्या ये सवाल नहीं उठता है कि जहाँ बच्चे खेल रहे हैं और ऐसी कोई जगह है जहाँ पे हादसे हो सकते हैं या फिर वो जगह ना भी है तो भी बच्चे खेल रहे हैं और बच्चे जबकि छोटे हैं, 8 साल 9 साल के बच्चे कोई बहुत बड़े समझदार तो नहीं होते, तो क्या उनके खेलने के दौरान वहाँ पे टीचर का होना ज़रूरी नहीं है? जब हम ख़ास तौर पे एक बड़े स्कूल की बात करते हैं, नामचीन स्कूल की बात करते हैं, तो सबसे पहले पेरेंट्स ये सोचता है कि इस स्कूल में हमारे बच्चे पूरी तरह सुरक्षित हैं। यानी कि जब वो अच्छी, अच्छा खासा पैसा देता है, अच्छी रकम देता है, तो हर एक पेरेंट्स का ये सोच होना ये एकदम लाजमी है कि उसके बच्चे इतने बड़े स्कूल में पढ़ रहे हैं तो कुछ अच्छा करेंगे। लेकिन कुछ अच्छा करना तो छोड़िए, सारंग नागपुरे 9 वर्षीय बच्चा अपनी जान गंवा बैठा। तो क्या इस पे भवन्स की लापरवाही नहीं है? जब हम अपने बच्चों को स्कूल में लेकर जाते हैं तो स्कूल वालों के बहुत सारे लंबे चौड़े टर्म एंड कंडीशंस होते हैं। उन सारे टर्म एंड कंडीशन पे सारे पेरेंट्स की साइन लेते हैं। स्कूल वाले अपने तरफ से अपनी सेफ्टी का पूरा ध्यान रखते हैं। आप अपनी सेफ्टी के लिए पेरेंट्स से अच्छी रकम भी लेते हैं और ये आश्वासन देते हैं कि हम बच्चों, बच्चों की भी सेफ्टी का ध्यान रखेंगे और बच्चों का उज्जवल भविष्य करेंगे। और वो ऐसे ऐसे कंडीशंस पे साइन करवा लेते हैं जिस पे आप कभी भी सवाल नहीं उठा सकते। लेकिन इस कंडीशन का क्या जिसमें एक बच्चे की मृत्यु हो जाती है, एक परिवार जो इतने वर्षों से अपने बच्चों के भविष्य के लिए सोच रहा था, ना जाने कितने सपने सजाए होंगे उनने, उन सपनों का क्या? ऐसे केसेस में ऐसे स्कूल्स कौन से टर्म एंड कंडीशन पे सिग्नेचर करवाती हैं, अपने आप में एक बड़ा सवाल है। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।